SEBI ने NTPC Green Energy के 10,000 करोड़ रुपए कीमत के IPO को अप्रूवल दे दिया है। तो जल्द ही ये IPO आपको परचेज करने के लिए अवेलेबल हो जाएगा, लेकिन उससे पहले यहाँ पर हम सारी डिटेल चेक करेंगे। NTPC Green Energy क्या है, इसके IPO को हम कैसे ले सकते हैं, किस तरीके से आपको सारी डिटेल मिलेगी। दूसरा ये कि IPO IPO में हम इन्वेस्ट तो कर देते हैं लेकिन हमें IPO का अलॉटमेंट नहीं होता, तो वो किस तरीके से होगा, कब इसका IPO ले पाएंगे, सारी चीज़ें हम आज चेक करेंगे। IPO मतलब IPO में इन्वेस्ट करने से बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो बारी एनर्जीज़ के IPO में अगर आपने इन्वेस्ट किया है, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बताया था, तो आपने रिटर्न देखे होंगे। आज हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं NTPC Green Energy की और इसके बारे में सारी डिटेल चेक करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देख लेते हैं कि कितने मतलब एंटी इसके इसके बारे में सारी डिटेल चेक कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम हर बार की तरह अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको करिए सब्सक्राइब, इस बटन पर क्लिक करिए और उसके साथ साथ बेल नोटिफिकेशन भी दबाइए जो कि आपको यहीं पर मिलेगा। इस तरीके से क्या होगा कि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलेंगे और ये सब कुछ फ्री है। तो फ्री में अगर आपको कहीं से ज्ञान मिल रहा हो तो इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर लीजिए ताकि आपको और जल्दी अच्छे तरीके से सारी चीज़ें डिटेल में पता चल जाए। तो चलिए बात कर लेते हैं NTPC Green Energy के बारे में। तो NTPC Green Energy की जो स्थापना है वो 2020 में हुई थी। अब आप कहेंगे कि NTPC तो NTPC तो National Thermal Power Corporation of India था, NTPC पीएसयू कंपनी थी, उसी की ये सब्सिडरी कंपनी है NTPC renewable energy लिमिटेड। और NTPC Green Energy, तो Green Energy renewable energy इसका मतलब होता है कि ऐसी एनर्जी जिसको बार बार रिप्रोड्यूस किया जा सके। तो जैसे सोलर एनर्जी की अगर हम बात करें, यहाँ पर आप देख भी पा रहे होंगे सोलर एनर्जी हो गई, विंड एनर्जी हो गई, तो ये सोलर पैनल इतने दिख रहे हैं, विंड एनर्जी, तो हवा क्या खत, कभी ख़त्म होने वाली है? नहीं। सोलर यानी कि सूर्य से जो हमें गर्मी मिल रही है क्या वो कभी ख़त्म होने वाली है? नहीं। तो NTPC इसकी जो स्थापना थी 2020 में हुई थी, NTPC renewable energy limited की, NTPC CREL करके fully own subsidiary of NGEL NTPC NTPC Green Energy Limited. तो NTPC Green Energy लिमिटेड के IPO को अप्रूवल मिला है। ये आप 10,000 करोड़ फंड पब्लिक से रेज करेंगे और उसका जो मेन पर्पज है वो इनके पेरेंट बिजनेस में इन्वेस्ट करना है, जिससे कि इसका इनका एक्सपेंशन हो सके। तो चलिए बाकी डिटेल देखेंगे यहाँ पर हम, लेकिन उससे पहले इनका मेन पर्पस समझ लेते हैं कि आखिर है क्या। तो NTPC Green Energy, देखिए एक दो तरीके की कंपनी होती है। एक तो जिनका करंट बिजनेस जो है, मतलब जो अपने बिजनेस की नीड को पूरा करने के लिए IPO लाते हैं, फंड रेज करते हैं। यहाँ पर क्या है कि इनके पास ऑर्डर ऑलरेडी हैं, ऑर्डर हैं, उसको फुलफिल करने के लिए, अपने कॉर्पोरेट पर्पज को पूरा करने के लिए इन्हें जो है IPO लाना पड़ रहा है। तो अगर हम देखा जाए तो NTPC green portfolio consist of चौदह हज़ार छः सौ छियानवे मेगावाट, तो इन्हें चौदह हज़ार छः सौ छियानवे का इनका मेगावाट का वो है, जिसमें ये 2925 मेगावाट इनका ऑपरेटिंग है, ऑपरेटिंग प्रोजेक्ट्स है, यानी कि 2925 मेगावाट पावर जनरेशन का इनका ऑपरेटिंग मतलब जो चल रहा है ऑलरेडी वो है। और ग्यारह हज़ार सात सौ इकहत्तर करोड़ मेगा ग्यारह हज़ार सात सौ इकहत्तर मेगावाट का कॉन्ट्रैक्ट इन्हें मिला, मिल चुका है। और ये अवार्ड अवार्ड मतलब प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट को अवार्डेड, ये प्रोजेक्ट अवार्ड हो चुका है, यानी कि मिल चुका है इनको 30 जून 2024 को। इसीलिए यहाँ पर ये IPO लेकर आ रहे हैं, जिससे कि फंड इन ये पब्लिक से उठा सकें और इसको पूरा कर सकें। अब यही नहीं, देखिए यहाँ पर कंपनी यही नहीं रुक रही, further more it also houses दस हज़ार नौ सौ पिछहत्तर मेगावाट कैपेसिटी अंडरलाइन पाइपलाइन। तो इनके पास दस हज़ार नौ सौ पिछहत्तर मेगावाट कैपेसिटी का काम जो है वो इन प्रोसेस में है। एग्रीगेशन टू पच्चीस हज़ार छः सौ इकहत्तर megawatt together with its portfolio. तो कुल मिलाकर इनके पास जो है पच्चीस हज़ार छः सौ इकहत्तर मेगावाट पावर जनरेशन का इनके पास इस टाइम कॉन्ट्रैक्ट है, जो जिसमें से दस हज़ार नौ सौ इकहत्तर का तो पाइपलाइन में है, दो हज़ार नौ सौ पच्चीस का इनका चल रहा है और ग्यारह हज़ार सात सौ इकहत्तर का इन्हें कॉन्ट्रैक्ट मिल चुका है जून 2030 को। तो इस तरीके से आप देखिए, इसीलिए इन्हें फंड की ज़रूरत पड़ रही है। अब कुछ लोग क्या करते हैं कि जैसे उनके डेप्ट, उनके पास डेप्ट रहते हैं कुछ कंपनी में, तो उसका पूरा करने के लिए जो है वो IPO का सहारा लेते हैं, या फिर और दूसरी चीज़ें हो जाती हैं कि बिज़नेस को एक्सपेंड करना है। अब यहाँ पर NTPC का जब नाम आता है तो कह सकते हैं कि भाई NTPC तो पहले से ही पब्लिक सेक्टर कंपनी है, नवरत्न कंपनी है, तो इनको क्या ज़रूरत है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो NTPC green energy, renewable energy, ये उस मतलब ये अपने आप में एक सेपरेट यूनिट है। हालांकि NTPC की सब्सिडरी कंपनी है ये। तो NTPC national thermal power corporation में वो क्या काम करते हैं, वो जैसे कि पहले हम अगर देखा तो परमाणु से बिजली बनाना या फिर कोयले से बिजली बनाना, इस तरीके की, लेकिन इनकी एक लिमिट है, उसके बाद कोयला जैसे ख़त्म हो जाएगा तो कहीं ना कहीं हमें सबको renewable energy पर डिपेंडेंट होना पड़ेगा। यही रीज़न है कि इन्होंने अपनी subsidiary company NTPC green energy, NTPC renewable energy जो है स्टार्ट किया है। तो NTPC Green Energy के लिए इन्हें फंड की ज़रूरत है, क्योंकि वहीं से इनके सारे प्रोजेक्ट मिले हैं। और इनके पास अभी अगर हम बात करें तो एक साथ पच्चीस हज़ार छः सौ इकहत्तर मेगावाट पावर जनरेशन का इनका पूरा पोर्टफोलियो है, तो इसीलिए इन्हें फंड की ज़रूरत पड़ रही है। अब यहाँ पर हम इनका चार्ट देख लेते हैं, इतना परफॉर्मेंस जो है चार्ट की कितनी बढ़िया है, जिसको देखते हुए NTPC लिमिटेड का ये चार्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से मार्केट ने यहाँ पर ये अपनी अभी शानदार परफॉर्मेंस दिखाई है, और ये 2020 के बाद का यहाँ पर हम चार्ट देख रहे हैं। तो 2020 के बाद ही renewable energy में 2020 से ही renewable energy का जो है ग्रोथ एकदम से ही मार्केट में बढ़ा है। यही रीज़न है कि यहाँ से 2020 से चार साल में ये स्टॉक अस्सी रुपये से बढ़कर चार सौ चालीस रुपये का हाई जो है लेकर अभी रिटर्न आ रहे हैं चार सौ आठ रुपये के आसपास अभी मार्केट में इसका प्राइस चल रहा है। हालांकि ये थ्री मंथ का चार्ट है और यहाँ पर हम नीचे से रिजेक्शन भी देख रहे हैं। That means कि कहीं ना कहीं इस इन इस सेक्टर में आपका जो पोटेंशियल है वो काफ़ी अच्छा है और यही रीज़न है कि ये अपनी यूनिट को इतना ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। तो ये तो था ऑर्डिनरी जो अभी पहले से NTPC चल रहा है उसका चार्ट। अब NTPC Green Energy का चार्ट IPO होने के बाद यहाँ पर आप चेक कर पाएंगे, परफॉर्मेंस देख पाएंगे, फंडामेंटल हमने चेक कर लिए हैं। वारी एनर्जी भी सेम कैटेगरी का था, उसमें आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न उस IPO के जरिए मिल चुका है। तो अब हम यहाँ पर NTPC Green Energy का वेट कर रहे हैं, कब आएगा। अब देखिए यहाँ पर हमने कई सारे सवाल लिखे थे जिसमें आप सोच रहे होंगे कि भाई वीडियो कंप्लीट हो गया है, लेकिन ये जो सवाल थे ये कहाँ हैं, जैसे IPO कैसे मिलेगा, कब ले सकते हैं, कितने रुपए का शेयर मिल रहा है, IPO में इन्वेस्ट करने का बेनिफिट मिलेगा या नहीं। तो एक सवाल तो हमने फंडामेंटल के साथ क्लियर कर दिया कि IPO में इन्वेस्ट करने का बेनिफिट मिलेगा या नहीं। तो लास्ट में भी अपने चार्ट देखा, ये देखिए ये तो ऑर्डिनरी कंपनी का है और जब हम यहाँ पर renewable energy की बात करते हैं तो हमें डायरेक्टली इसमें बेनिफिट मिलेगा। ये जो है बिजनेस के कंसेप्ट पर हम बोल रहे हैं, हालांकि कोई गारंटी नहीं रहती है, Disclaimer भी साथ के साथ है। IPO में stock market में निवेश आपको अपने खुद के रिस्क पर ही करना चाहिए, लेकिन इस बिजनेस की परफॉर्मेंस ये बोलती है कि यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे अच्छा बेनिफिट जो है वो मिल सकता है। अब चलिए बात कर लेते हैं हम दूसरे पॉइंट की, जो हमने यहाँ पर देखा था कि IPO में इन्वेस्ट कैसे करेंगे या IPO आपको कैसे मिलता है। तो IPO मिलेगा उसके लिए आपको देखिए क्या होता है कि हम जितने डीमेट अकाउंट के थ्रू अप्लाई करते हैं उतने हमारे चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर मान लो आप Zerodha, ग्रो या इस टाइप का कोई प्लेटफॉर्म यूज करते हैं जैसे Angel ONE, सैमको सिक्योरिटीज, और आप एक ही प्लेटफॉर्म से अप्लाई करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आपको IPO मिलने के चांसेस कम रहते हैं। लेकिन जैसा मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है वो ये बोलता है कि अगर आपके पास दो डीमेट अकाउंट हैं या दो से ज़्यादा हैं तो आपको सभी में अपना फंड ऐड करके टाइमली फंड ऐड कर देना चाहिए और अपने जो अकाउंट अपने आपके जो मैनेजर हैं डीमेट को उधर से जो हैंडल करते हैं उनसे बोल देना चाहिए कि हमें ये IPO चाहिए एट एनी कॉस्ट, अगर आपको ख़रीदना है तो। तो आपको अगर दो तीन जगह से आप अप्लाई करेंगे तो एक ना एक जगह आपको वो IPO का अलॉटमेंट जो है हो जाएगा। तो इसी तरीके से ज़्यादातर मिलते हैं। अब IPO कब ले सकते हैं और कितने रुपए का एक स्टॉक पड़ेगा तो इसके बारे में अभी डिटेल आई नहीं है। जैसी डिटेल आएगी हम यहाँ पर अपडेट कर देंगे। अभी फ़िलहाल इन्फॉर्मेशन यही थी कि SEBI की तरफ से NTPC Green Energy को ग्रीन सिग्नल मिल चुका है। IPO आने वाला है। IPO की कीमत होने वाली है दस हज़ार करोड़। तो दस हज़ार करोड़ काफ़ी बड़ा IPO है, काफ़ी अच्छी पोटेंशियल इसके अंदर है। तो चलिए इसका हमें भी इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guuide.